नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Vedant Learning Point पे। आज हम एटग्रेड_अभ्यास_पुस्तिका_कक्षा_6 एमपी बोर्ड की English Lesson4 My Childhood करने वाले हैं। इससे पिछले वीडियो में मैंने mychildhood का English रीडर से पूरा लेसन करा दिया है। इसको फिल करने के लिए आप उसे ज़रूर देखें, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यदि आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको पूरा English का कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट कराया जा रहा है और अच्छे से समझाया भी जा रहा है। आइए शुरू करते हैं। क्या है Lesson4 My Childhood, पाठ चार मेरा बचपन। Very short answer type question. Answer the question from one three in one word. प्रश्न क्रमांक एक से तीन प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में देना है। पहला प्रश्न है, What was the name of the book bought by Gandhi's father? Gandhi ji के पिता के द्वारा खरीदी हुई पुस्तक का क्या नाम था? तो श्रवणा पितृभक्ति नाटक। ये Lesson4 page number eighteen para number third English reader में मिल जाएगा। Do you think speaking truth is a good habit? क्या आप सोचते हैं कि सच बोलना एक अच्छी आदत है? तो यहाँ पे एक शब्द में उत्तर देना है तो यस लिख देंगे, हाँ। अगला क्वेश्चन है, write the plural form of teacher. Teacher का प्लूरल फॉर्म लिखेंगे यानी बहुवचन लिखेंगे तो टीचर्स हो जाएगा। Lesson4 page number eighteen para number third. इसके बाद है short answer type questions. Answer the questions four to six in one sentence. प्रश्न क्रमांक चार से छह के उत्तर एक वाक्य में देने हैं। पूछ रहा है make a sentence with a word parents. Parents शब्द का इस्तेमाल करके एक सेंटेंस बनाइए। I was shown the picture of Shravana carrying his blind parents in a kanwar. मुझे श्रवण को एक कांवर में अपने अंधे माता पिता को ले जाते हुए की तस्वीर दिखाई दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, rewrite the sentence using the correct word from brackets. My books and my lessons. ये जो ब्रैकेट में वाज है वर है, इसमें क्या यूज होगा? लिखा है my books and my lessons. Books भी प्लूरल फॉर्म में है, लेसन्स भी प्लूरल फॉर्म में है, तो जो वर्ब होगी वो भी प्लूरल की लगेगी, तो वॉज की जगह वर हो जाएगा। My books and my lessons were my friends. मेरी किताबें और मेरे पाठ मेरे मित्र थे। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, write the three forms of the verb given below. नीचे दी हुई क्रियाओं की फॉर्म लिखने हैं।
Present, past, past participle. Remember याद आना, रिमेम्बर्ड याद आया, रिमेम्बर्ड याद आ चुका। परचेज खरीदना, परचेज्ड खरीदा, परचेज्ड खरीद चुका। ठीक है, इसके बाद है long answer type questions. Answer the following question in five to six sentence. निम्न प्रश्न का उत्तर पाँच से छह वाक्यों में लिखना है। लिखा है arrange the following sentences in the sequence which in they appear in the story. कैसे लिखना है देखिए, बुक की सहायता से लिखना है कौन सा सेंटेंस किधर लिखा हुआ है। जैसे I was very shy and avoided all company, ये फोर पे है। लेफ्ट फॉर और राजकोट। गांधी जी की उम्र कितनी थी जब उन्होंने राजकोट छोड़ा? सेवन ईयर्स ओल्ड, वो सात साल के थे। आंसर इन वन सेंटेंस, एक वाक्य में उत्तर दें। Rearrange the words to make a meaningful sentence. एक व्यवस्थित और अर्थपूर्ण सेंटेंस बनाने के लिए जो है शब्दों को व्यवस्थित करना है। My father bought a book, लिखा हुआ है father a bought my book, तो लिखना है my father bought a book, मेरे पिता ने मेरे लिए किताब खरीदी। Answer in five to six sentences, अब देना है पाँच से छह वाक्यों में उत्तर। There I was put in a primary school, two पे है। I was about seven when my father left Porbandar, first पे है। I do not remember having ever told a lie during my school days, third पे है। My books and my lessons were my only companions, five पे है। देखिए किस तरह से अरेंज किया है। I was about seven, मैं लगभग सात साल का था। When my father left Porbandar, जब मेरे पिता ने पोरबंदर छोड़ दिया था। There I was put in primary school, तब मुझे एक प्राथमिक विद्यालय में रखा गया। I do not remember, मुझे याद नहीं है। Having ever told a lie during my school days, मैंने अपने स्कूल के दिनों में कभी झूठ बोला हो। I was very shy, मैं बहुत शर्मीला था। एंड अवॉइडेड ऑल कंपनी, और सभी से दूर रहता था। माई बुक्स, मेरी किताबें, एंड माई लेसन्स, और मेरे पाठ, वर माई ओनली कंपेनियंस, मेरे केवल वही मित्र थे। इसके बाद असेसमेंट फोर, Answer in one word, एक शब्द में उत्तर देना है। How old was Gandhi ji when his father? You have read about Mahatma Gandhi in the lesson. पाठ में आपने महात्मा गांधी के बारे में पढ़ा है। What qualities of Mahatma Gandhi would you like to follow in your life? अपने जीवन में महात्मा गांधी के कौन से गुण आप अनुसरण करना चाहते हैं? The life of Mahatma Gandhi left a lasting impression on my mind. Gandhi ji के जीवन का मेरे मस्तिष्क पर गहरा प्रभाव पड़ा। He is a copied, वह he is an example, example to be copied. वह अनुसरण करने के लिए एक उदाहरण थे। ये थोड़ा सा रह गया था जो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। He did not remember having told a lie in his school days. अपने विद्यालयी जीवन में उन्होंने कभी झूठ नहीं बोला। I like this quality most. मुझे उनका यह गुण अत्यधिक पसंद आया। I will never tell a lie in future. मैं भविष्य में कभी झूठ नहीं बोलूँगा। इस तरह से ये आपका लेसन पूरा हो गया है। इसके बाद है लेसन नंबर नाइन, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में कराया जाएगा। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।